Hey guys, how are you. आज हम बात करेंगे Paytm के बारे में। पिछले महीनों में काफ़ी न्यूज़ में रहा है ड्यू टू वेरियस रीजंस, तो करते हैं इसका फंडामेंटल एनालिसिस। तो अगर इसके करंट मार्केट प्राइस की बात करी जाए तो ये करीब 524 के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज की प्राइस है ये करीब नेगेटिव सिक्सटीन रुपीज़ आज का डाउन है, नेगेटिव 2.48%। एक वीक की रिटर्न्स की बात करें तो नेगेटिव 9% या 10% के आसपास के नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। वन मंथ की रिटर्न्स की बात करें तो करीब नेगेटिव 33 या 34% रिटर्न्स हैं। और सिंस लिस्टिंग जो कि करीब नवंबर दिसंबर में हुई थी उससे अभी तक करीब ये 66 से 70% नीचे है, तो ऑलमोस्ट इन्वेस्टर्स का पैसा काफ़ी लूज़ हुआ है। तो देखिए, बेकार टाइमिंग और बेकार फंडामेंटल्स के चलते ये कंपनी ने काफ़ी डीग्रोथ शो करी है। तो अगर हम इसके चार्ट को देखें तो आप देख सकते हैं कि 18 नवंबर के आसपास से आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च 2022 तक जो चार्ट है वो ऑलमोस्ट नीचे ही रहा है, डाउन ट्रेंड में रहा है। तो फंडामेंटल से पहले हम ये ट्वीट देख लेते हैं जो कि Paytm के सीएफओ ने ट्वीट किया था। तो उन्होंने कहा था कि जो आईपीओ की प्राइस है जो कि करीब दो हज़ार रुपये के आसपास थी और आज जो कि वन फोर्थ हो चुकी है आईपीओ प्राइस से करंट मार्केट प्राइस, तो उन्होंने ये कहा था कि जो आईपीओ की प्राइस है वो ज़्यादा भी रख सकते थे, लेकिन ये इन्वेस्टर्स के लिए एक वैल्यू छोड़ना चाहते थे। लेकिन आप देख सकते हैं कि कितनी वैल्यू इन्होंने छोड़ी है। देखिए, अगर हम बात करें वीकनेसेस की तो Paytm में काफ़ी सारे वीकनेसेस है। उसमें से अगर हम मेजर मेजर वीकनेसेस की बात करें तो सबसे पहला जो वीकनेस है वो है आरबीआई का जो स्टेप है टुवर्ड्स Paytm पेमेंट्स बैंक, जिसमें आरबीआई ने कहा है कि Paytm पेमेंट्स बैंक अब नए कस्टमर्स ऑनबोर्ड नहीं कर पाएगा ड्यू टू वेरियस रीजंस। तो उसके चक्कर में भी Paytm ने एक, एक नेगेटिव साइकिल पकड़ी थी। उसके अलावा जो Paytm है वो बैक्ड बाय एक चाइनीज़ एंटिटी जो कि आप सब जानते होंगे अलीबाबा। तो अलीबाबा जो है वो Paytm को बैक करती है। इन जो एंड फाइनेंशियल आप देख रहे हैं जिसकी पोस्ट आईपीओ होल्डिंग करीब 23% है और अलीबाबा जो, जो खुद एंटिटी है वो उसकी करीब 6% है, तो अलीबाबा की करीब 29% की होल्डिंग है Paytm में। तो ये भी एक बहुत बड़ा सिरदर्द है। देखिए, खबर ये भी आई थी कि जो Paytm का जो, जो यूज़र्स के डेटा है वो चाइनीज़ सर्वर्स में भेजे गए थे, जो चाइनीज़ सर्वर्स में स्टोर हुए थे। देखिए, ये एक थ्रेट है अगर आपकी कंपनी चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट से बैक्ड है तो नेशनल इंटरेस्ट में भी ये थोड़ा सा रिस्की होता है। अगर हम कंपनी की प्रोफाइल को देखें तो आप देख सकते हैं कि जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो करीब 35 से 36,000 करोड़ के आसपास है। 1 लाख करोड़ से 35,000 करोड़ हो चुकी है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो करीब नेगेटिव 26 रुपीज़ है अर्निंग पर शेयर। पी इसका जीरो या कैलकुलेटेबल नहीं है क्योंकि कंपनी लॉस में है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो 23.48% नेगेटिव है। तो ऑलमोस्ट आप देख सकते हैं कि कंपनी एक तरह से बिल्कुल वर्स्ट फाइनेंशियल पोस्ट किए हैं। देखिए, मान सकते हैं कि जो कंपनी है वो टेक्नोलॉजिकल कंपनी है और मे बी वो एक्सपेंशनरी फेज़ में है, लेकिन इस इस टाइम पे अगर ये आईपीओ लेके आती है और ना कि सिर्फ Paytm, कुछ और कंपनीज भी ऐसी है, तो इस टाइम पे अगर आप इन्वेस्टर से पैसा लेते हो जो कि पब्लिक रिटेल स्मॉल इन्वेस्टर्स है, इसलिए जो Paytm है उसका मार्केट कैप करीब माइनस सिक्सटी सिक्स परसेंट नीचे है।
डेट की बात करें तो 544 करोड़ का डेट है। तो डेट तो डेट के मामले में कंपनी वर्चुअली डेट फ्री है ऑलमोस्ट, क्योंकि कंपनी के पास काफ़ी अच्छे रिजर्व्स है। लेकिन जो लॉस पोस्ट कर रही है तो कोई कह नहीं सकता है कि कंपनी कब प्रॉफिटेबल होगी। तो अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो पब्लिक के पास करीब 89.58% होल्डिंग्स है। इसमें काफ़ी छोटा पोर्शन रिटेल रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में है। प्रोमोटर्स के पास एक्चुअली प्रमोटर लेस कंपनी है, जैसे कि आईटीसी प्रमोटर लेस कंपनी, वैसे Paytm भी एक प्रमोटर लेस कंपनी है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के पास करीब 9.36% स्टेक है और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के पास करीब 1% स्टेक है। तो अगर हम बात करें इसके फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की तो quarterly परफॉर्मेंस में दिसंबर 2021 का जो डेटा अवेलेबल है तो आप देख सकते हैं कि जो नेट सेल्स है उसमें करीब 100 करोड़ की गिरावट है, 1000 करोड़ से 921 करोड़ हुआ था। लेकिन जो एक्सपेंडिचर है वो करीब 300 करोड़ से राइज हुआ है। इसका सोल रीज़न था ई सब जो Paytm ने डिक्लेयर किए थे करीब 300-400 करोड़ के आसपास के। तो इस इसी चक्कर में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो नेगेटिव 790 करोड़ हो चुका है। अदर इनकम की बात करें तो 44 करोड़ से 78.3 करोड़ हुई है। इंटरेस्ट जो है कंपनी का ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है। और अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो Paytm ने करीब नेगेटिव 500 करोड़ से नेगेटिव 750 करोड़ हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि ये हालांकि जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है ये बाद में, में भी कम, कंपनी कंपनसेट कर सकती है जब वो प्रॉफिटेबल होगी। लेकिन आज की तारीख की बात करें तो Paytm के जो दिन है वो ख़राब होने वाले हैं। तो मेरे मेरी सलाह में इस कंपनी से हमको दूर ही रहना चाहिए फ़िलहाल शॉर्ट टर्म में। लेकिन अगर किसी का लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है तो आप देख सकते हैं कि Paytm जो है एक डिजिटल कंपनी है। डिजिटल कंपनी जैसे कि अमेज़ॉन थी तो उसने भी शुरुआत में काफ़ी लॉस पोस्ट किए थे, लेकिन आज वो एक टैक्स फ्री कंपनी है क्योंकि जो पहले के लॉसेज है वो आज उनके प्रॉफिट में कंपनसेट हो रहे हैं। तो वैसे ही Paytm भी कर सकती है, बट जो आने वाला टाइम है Paytm के लिए काफ़ी चैलेंजिंग होगा। तो ये तो देखने वाली बात होगी कि कैसा परफॉर्म करती है, बट मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म में इससे दूर रहना चाहिए। तो अगर इसकी बैलेंस शीट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि जो कंपनी की टोटल इक्विटी है वो करीब 8000 करोड़ से 6500 करोड़ हो चुकी थी। 2021 की बैलेंस शीट है ये। तो करीब 1500 करोड़ का जो लॉस है वो इसीलिए था कि जो कंपनी के लॉस पोस्ट कर रहे हैं उससे रिजर्व प्लस गिरावट आ रही है और आने वाले टाइम में और भी कम हो सकता है। Current liabilities non current liabilities का इतना कोई खास पर्पस होता नहीं है ऐसी कंपनीज में, बट स्टिल अगर हम बात करें तो 1600 करोड़ से 2100 करोड़ हो चुकी है करंट लाइबिलिटीज़ और नॉन करंट लाइबिलिटीज़ करीब वही 500 करोड़ से 400 करोड़ के बीच में झूल रही है। नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स की बात करें तो कंपनी एक काफ़ी हेल्दी एसेट्स का बेस बना के चल रही है। करंट एसेट्स से कंपनी अपनी जो शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ है उसको पे कर सकती है। तो ओवरऑल बैलेंस शीट वाइज देखा जाए तो कंपनी की जो बैलेंस शीट वैल्यू है वो काफ़ी गिरी है, एक हज़ार करोड़ गिर चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि कंपनी के फाइनेंशियल इतने अच्छे इतने साउंड है नहीं, और जो कंपनी का ओवरऑल रिटर्न्स है वो भी इतने अच्छे नहीं है, तो इस कंपनी से फ़िलहाल दूर ही रहना चाहिए, ये मेरी आपको एडवाइस होगी। तो अब बात करें इसके मैनेजमेंट की, तो आप सभी जानते होंगे Vijay shekar sharma इसके फाउंडर एंड सीईओ है। जिन सीएफओ की मैं बात कर रहा था वो मधुर दियोरा है, तो ये इनके करंट सी सी एफ ओ है और मिस्टर अमित नायर इनके प्रेसिडेंट है। तो ओवरऑल मैनेजमेंट वाइज इतनी इसमें कोई ख़राबी नहीं है, बट जो आने वाला टाइम है फ्यूचर का वो काफ़ी Paytm के लिए चैलेंजिंग होगा, क्योंकि ये जो फील्ड है इसमें काफ़ी सारे इमर्जिंग प्लेयर्स है, काफ़ी सारे स्टार्टअप्स आ रहे हैं। तो जो फिनटेक स्पेस होता है ये काफ़ी कॉम्पिटिटिव होता है, तो कंपटीशन राइवलरी का सामना Paytm कैसे करता है तो देखने वाली बात होगी। तो इसी के साथ इस वीडियो का हम करते हैं एंड। तो ये था एक शॉर्ट सा एनालिसिस Paytm का। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ इसे लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहिए। फ़िलहाल के लिए thank you.